दोस्तों आप सभी का स्वागत है TryTechStuff के इस चैनल पे। और आप जैसा देख सकते हैं कि फ़ोटो ऐप खुला हुआ है और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपके जो फ़ोटो ऐप आपके लैपटॉप में है मैकबुक प्रो के किसी भी वर्जन में, आई mac, आई प्रो, आई एयर और मैकबुक, आप उस iphoto को कैसे आप इंटरनल ड्राइव से external drive पे मूव कर सकते हैं। क्योंकि इंटरनल ड्राइव में स्पेस कम होता है तो हम हमेशा चाहते हैं फ़ोटोज़ को external drive में रखें, क्योंकि फ़ोटो बहुत तेज़ी से ग्रो होता है, उतनी तेज़ी से हम हार्ड ड्राइव भी नहीं खरीद सकते। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में। तो जैसा आप देख सकते हैं दोस्तों, iphoto ओपन है और मेरे पास इसमें कई सारे डिफरेंट फ़ोटोज़ हैं जो कि मैं मूव करने वाला हूँ। पूरी लाइब्रेरी ही मूव करनी पड़ेगी, मैं फ़ोटो मूव नहीं कर रहा। तो और ये अभी इंटरनल हार्ड ड्राइव पे स्टोर है और मैं चाहता नहीं कि मैं इंटरनल हार्ड ड्राइव को यूज़ करूँ, क्योंकि इससे काफ़ी ज़्यादा स्पेस ख़त्म हो जाता है। जैसे आप अभी देखेंगे तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इस लैपटॉप के हार्ड ड्राइव में कितना स्पेस बचा हुआ है। आप इन्फो करके देखेंगे तो आप ये देख सकते हैं कि इसमें सिर्फ अभी 63 GB बची हुई है। अगर मैं एक भी 64 GB का SD card copy करना चाहूँ तो पूरा स्पेस फुल हो जाएगा, क्योंकि फ़ोटो हमेशा फ़ोटोज़ इंटरनल पे है तो इंटरनल में ही जाके सेव होगा। तो हम इसके लिए क्या करेंगे कि हम इसको मूव कर देंगे external drive पे, जहाँ पे मेरे पास बहुत ज़्यादा जगह खाली है। जैसे मेरे पास ये 5 TB का ड्राइव है, ये 1 TB का मशीन ड्राइव है, वहाँ डाल सकते हैं। सैमसंग का SSD है, हम यहाँ डाल सकते हैं। तो इनमें से किसी भी external drive पे मैं रख दूंगा जहाँ से मैं यूज़ करूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे कर सकते हैं। पहले तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, तो सबसे पहले हमें क्या फाइंड आउट करना है कि ये फ़ोटो लाइब्रेरी कहाँ पे स्टोर है आपके इंटरनल ड्राइव में। तो यूजुअली ये जो है ना स्टोर होता है हमेशा आपके पिक्चर्स के अंदर, पर आप वो फाइंड कर सकते हैं। आपको फ़ोटो पे क्लिक करना है ऐप पे, फिर प्रेफरेंस पे क्लिक करना है। फिर प्रेफरेंस पे क्लिक करने के बाद आपको क्या दिखेगा कि TryTechStuff library location, you see इसमें लिखा हुआ है लाइब्रेरी लोकेशन, और इस लोकेशन पे ही वो लाइब्रेरी पड़ी हुई है जो आपको कॉपी करनी है एक्सटर्नल पे। और वो आप देख सकते हैं ये जनरल है, क्लाउड पे नहीं है, इंटरनली रखा है हमने। तो आप यहाँ पे शो इन फाइंडर पे क्लिक कर सकते हैं तो ये आपको उस लाइब्रेरी के लोकेशन पे लेके चला जाता है। तो आप देख सकते हैं ये लाइब्रेरी है जिसका जो मैक्सिमम साइज अभी दिख रहा है वो 18.13 दिख रहा है, क्योंकि ये लाइब्रेरी बहुत ही छोटी है। मैंने आप लोगों को डेमो देने के लिए ही मैंने बनाई है, अदरवाइज़ मेरी लाइब्रेरी तो 500 GB और 1 TB की है, तो मैं उसको external drive पे ही रखता हूँ। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, इस लाइब्रेरी को external drive पे मूव करेंगे। और वो मूव करने से पहले आपको मेक श्योर करना है कि आपका जो फ़ोटो है ऐप खुला हुआ वो क्लोज़ होना चाहिए। तो आपको क्या करना है, फ़ोटो में जाना है और क्विट करना है। क्लोज़ होने के बाद ही हमें मूव करना है, नहीं तो हम कुछ फ़ोटो मिस कर सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ से कॉपी करना है और आप जिस भी ड्राइव पे चाहें वहाँ कॉपी कर सकते हैं। जैसे मैं SSD में कॉपी कर दे रहा हूँ, तो एक फ़ोल्डर बना दूंगा photos lib, okay. और मैं इस photos लिब्स के अंदर में जाके इस लाइब्रेरी को पेस्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने कॉपी और पेस्ट कर दिया, ये कुछ 18 GB का है। अब मैं कॉपी तो SSD drive में कर रहा हूँ तो जस्ट 1 मिनट लेगा, इससे ज़्यादा नहीं लेगा। लेकिन अगर एक्चुअल जब लाइब्रेरी होती है तो धीरे धीरे अक्यूमुलेट होती जाती है। तो क्या होता है, जब भी आप लैपटॉप से ही हार्ड ड्राइव कनेक्टेड रखेंगे और फ़ोटो को ओपन करेंगे और कोई भी फ़ोटो आप कॉपी करेंगे आपके लैपटॉप में, तो वो सारे फ़ोटोज़ इस लाइब्रेरी में स्टोर होगा जिसका लोकेशन एक्सटर्नल है, इंटरनल नहीं। तो इससे आपका जो इंटरनल लैपटॉप है जो 256 और 500 GB का है उसका स्पेस बचा रहेगा और उसमें आप जो डे टू डे जॉब है वो कर सकते हैं, क्योंकि फ़ोटो काफ़ी ज़्यादा स्पेस लेता है। आज के डेट में एक एक फ़ोटो फ़ोन से भी क्लिक किया हुआ 10 MB 12 MB का होता है। तो आप सोच ही सकते हैं एक इवेंट और आपका लाइब्रेरी फुल। तो ये काफ़ी अच्छा होगा कि आप मूव कर दें, क्योंकि फ़ोटो को इतनी फास्ट स्पीड नहीं चाहिए। तो आप अगर एक्सटर्नल में भी रखेंगे तो काफ़ी आसानी से देख सकेंगे। हम आपको भी दिखाते हैं इसमें डेमो। तो देख सकते हैं external drive पे फ़ोटो कॉपी हो चुकी है। अब मैं क्या करने वाला हूँ कि जो मेरे पिक्चर्स के अंदर जो फ़ोटो थी यहाँ पे है, मैं इसको सेलेक्ट करके इसको मूव टू ट्रैश बोल दूंगा। तो अब ये ट्रैश में चली गई है, डिलीट हो चुकी है। अब अगर हम जाके फ़ोटो को ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये आपको कंप्लेन कर रहा है कि जो आप फ़ोटो लाइब्रेरी ओपन करने की कोशिश कर रहे हैं वो ट्रैश में है। अभी मैंने ट्रैश में रखा है, ट्रैश से डिलीट नहीं किया है, कुछ फेल हो गया तो हम रिस्टोर कर लेंगे। सो अभी हम इसको क्विट करेंगे और अब क्या करना है, आपके लैपटॉप के या एक्सटर्नल कीबोर्ड है तो उसका ऑप्शन बटन चूज़ कीजिए, प्रेस कीजिए फर्स्ट और फिर फ़ोटो ऐप पे क्लिक कीजिए। तो फ़ोटो ऐप इस बार कुछ डिफरेंट खुला, आप देख रहे हैं। आप चाहें तो नया लाइब्रेरी क्रिएट कर सकते हैं किसी लोकेशन पे, और चाहें तो किसी दूसरे लोकेशन पे जहाँ पे आपने लाइब्रेरी रखी वहाँ से आप इसको रेफरेंस कर सकते हैं। तो अभी हम क्या करने वाले हैं कि हम वो प्रीवियस लाइब्रेरी को रेफरेंस करने वाले हैं। तो हमने कहाँ रखा था, सैमसंग के SSD में फ़ोटो लिप्स के अंदर ये। तो अब मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया और अब इसको ओपन बोलेंगे। तो आप देख सकते हैं अब हमारा जो ये फ़ोटो लाइब्रेरी है वो इंटरनल ड्राइव की जगह external drive पे है और उसी तरह से काम हो रहा है जैसे पहले हो रहा था। इसको हम लोग क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं। फिर से आपको फ़ोटो प्रेफरेंस में जाना है और वहाँ पे आप देखिए कि अब लाइब्रेरी का लोकेशन क्या है। तो आप देख सकते हैं लाइब्रेरी का लोकेशन जो है सैमसंग टीवी है, इंटरनल ड्राइव नहीं। तो इस तरह से हम इंटरनल लाइब्रेरी को मूव कर सकते हैं और ऑप्शन बटन प्रेस करके कोई भी लाइब्रेरी लोकेशन से लाइब्रेरी फाइल को रेफरेंस कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही था दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करें।